रसवी मेरी तुम्हारी में आपका स्वागत हैं मैं सुस्मत्या आज बनाने जा रहे हूं ग्रिल्ड सैंड्विच ग्रिल्ड सैंड्विच बनाने के लिए हुई छहीं चार ब्रेड स्लाइग दो चीज स्लाइब, एक मीडियम साइज प्याज, एक मीडियम साइज खीरा, एक उबला हुआ आलुक जो उने स्लाइज मेरे काट लिया है, दो चमज देशी घी, दो चमज टमेटो सोस, एक चमज जीली फ्लेक्स, एक चमज जीजनी, दो टमाटर स्लाइस में कटेवे, दो चमज कॉन फ्लावर, एक चमज नमक, चलिए बनाना शुरू करते हैं, पहले तवा गरम करते हैं, उस पर एक चमज देशी घी लगा लेगे, आलो के स्लाइस को कौन फ्लेवर में लपेट कर सेलो फ्राइ करेंगे इसकी जगया हमें टिक्की कभी इस्तिमाल कर सकते हैं या इसके बना भी बना सकते हैं या आपकी इच्छा पर डिपेंड है इने घीला देंगे थोड़ा सा देले से बलापतेंगे गया शिरोगी रखेंगे वन्नावे जरी जाएंगे यह देखेंगे यहां हमें सिख्के तयार होना है अब हम इने उतार लेंगे अब सेर्टमीस बनाना इस्टार्ट करते हैं जर्टमीस पर की लगा लेंगे एक से आपने लेंगे तर्टमीस देखेंगे थिए अपर चिकनी का इस्तमाल भी कर सकते हैं, अगर आपके पास हो तो, या फिर सैजवान चिकनी, उसका भी इस्तमाल कर सकते हैं, आपके इच्छा पर डिपेंड आप कितने तिका खाना पसल करेंगे, अगर आपको तिकी रखेंगे, अगर आपको तिकी रखेंगे, ठीरे के स्लाइस रखेंगे, प्याज के स्लाइस रखेंगे, प्याज के स्लाइस रखेंगे, सबसे आपकी इच्छा पर डिपेंड है, जो भी हो मुशन में अब लेकर आप रख सकते हैं, स Families के मुशन में अब लेकर लेकर आप की रखेंगे, यूद्का रर का रंचे च्झी ले दोग की रखेंगे, शीजनी हुद दाल दिंग नमक दाल दिंग स्वात अनुसा अविस कि पची सिला इस रग तेंगे हमने इपने सेंडूस मेकर पहले से गरम कर लिया था अब इसको सेंडूस मेकर में रख देंगे इसे सिखने देते हैं और अब दूसरे सेंडूस तयार करते हैं इसे भी पहले की तरह ही बनाएंगे यह देखिया मेरा सेंडूस सिक्किया है इससे नम बहर डिकाल देंगे यह सेंडूस मेरा तयार होगे हैं इस पारों चीज स्लाइस की जगा पीता चीज इस पर डाल देंगे खूब सारी पीत चीज इस पर डाल देंगे इसे भी सेख लेते हैं यह देखिये हमारे यह वाला सेंडूस भी सिक्कर तियार हो गया है इससे भी बाहर डिकाल लेंगे और इने काप लेंगे यह देखिये कितने सुन्दर बने हैं प्लीज हमारे यह पसंद आखिये हैं झाल झाल झाल